JavaScript के अंदर एक countdown clock क्रिएट करना बेहद ही आसान काम है। अब एक countdown clock मतलब क्या? Countdown clock मतलब एक ऐसी clock जो अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, मतलब एक ऐसी clock जो ऑपोजिट चलती है। एक जो clock चलती है सही तरीके से उसके बिल्कुल अपोजिट चलती है। तो आप लोग अभी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस तरीके की clock होती है जिसको हम लोग बोलते हैं countdown clock. आपने देखा होगा होस्टिंगर जैसी वेबसाइट पे जहाँ पे कोई वेबसाइट ऑफर प्रोवाइड करती है, वहाँ पे एक clock होती है जो बिल्कुल डाउन चलती है, उसका जो टाइम होता है वो बिल्कुल डिक्रीमेंट होता रहता है। उन्होंने बोल दिया कि भाई देखो ऐसा है, ये ऑफर पाँच दिन के लिए है, तो वहाँ पे उसका प्रॉपर टाइम आपको दिखाया जाएगा और वो टाइम डिक्रीमेंट होगा। तो वो वाली चीज़ हम लोग किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ पे चर्चा करने वाले हैं। सो यार बिना टाइम वेस्ट के जल्दी से स्टार्ट करते हैं और जो Source Code है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। ऑलराइट, तो मैंने मेरा वीएस कोड यहाँ पे प्रॉपरली ओपन कर लिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। Welcome screen आ रही, इसको हम लोग हटाएंगे और यहाँ पर एक सिंपल सी हमेशा की तरह फाइल क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा simple index dot H T M L. Enter press करूँगा और यहाँ पे देखो एक फाइल बन के बिल्कुल रेडी है। और आपको बताना चाहता हूँ गाइस, जल्दी ही रिएक्ट नेटिव पे कोर्स हम लोग अपलोड करने वाले हैं। कंप्लीट आपको बताया जाएगा कि किस तरीके से एक आप लोग एंड्रॉयड की और आईओएस की एप्लीकेशन को डेवलप कर सकते हो। अभी मुझे करना क्या है, सिंपल सा HTML का बोर्ड पेट लगाना है। तो मैं लिखूंगा शिफ्ट प्रेस वन और मतलब एक्सक्लेमेशन मार्क, और जैसे मैंने एंटर प्रेस करा तो ये चीज़ मेरे सामने यहाँ पे आ चुकी है। और यहाँ पे जो टाइटल है इसमें मैं लिख सकता हूँ जैसे अपनी प्रोजेक्ट किस चीज़ पे है, तो मैं लिख दूंगा काउंट, और सही से स्पेलिंग मुझे लिखनी है काउंट और डैश डाउन लिख देता हूँ मैं, ठीक है, डाउन लिख देता हूँ और मैं यहाँ पे clock पास कर देता हूँ। बहुत ही बढ़िया। अब ये बॉडी के अंदर आते हैं। सबसे पहले अपने को क्या चाहिए, मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये चीज़ अपनी बनने वाली है। तो इसमें देखो सबसे पहले इसमें एक कंप्लीट आप लोग रैपर बना सकते हो, कंटेनर बना सकते हो। इस कंटेनर के अंदर आप लोग चार डिव और बना लो, उसके अंदर आप लोग आइटम पास कर सकते हो, कुछ ऐसा आप लोग कर सकते हो। बेसिक सा काम है इतना। तो, तो मैं क्या लिखूंगा, एक सिंपल सा डिव क्रिएट करूंगा, मतलब एक कंटेनर नामक मैं क्लास क्रिएट करूंगा जिसके अंदर मैं एक डिव बना दूंगा, ठीक है, no data grid only div, simple. और यहाँ पे मुझे क्लास प्रोवाइड करनी है जिसमें मैं बोल दूंगा एच एच मतलब होवर। लेकिन होवर क्यों पास करूंगा, सबसे पहले डेज है तो मैं यहाँ पे इस तरीके से डेज के लिए डी डी पास करूंगा, ठीक है, डी डी, ओके, बहुत ही बढ़िया। इसके अंदर आके क्या करना है, इसके अंदर आके अपने को जीरो नौ और ये जो डेज मतलब जो नो है वो एक नंबर है और उसके बाद में एक डेज करके स्ट्रिंग है, मतलब एक टेक्स्ट है, कुल मिला के आप लोग यही बोल सकते हो। तो ये चीज़ आपने को पास करनी है इसके अंदर। तो मैं एक काम करूँगा यार, इसके अंदर मैं एक एस थ्री बोल दूंगा और मैं कुछ ही बोल दूंगा, जैसे यहाँ पे जीरो सेवन बोल दिया, ठीक है। ये सब कुछ हम लोग JavaScript से बनाएंगे बाद में। एक स्मॉल टैग प्रोवाइड कर देता हूँ जिसमें मैं बोल देता हूँ डेज। ओके, बहुत ही बढ़िया। अब क्या करते हैं, इसको डुप्लीकेट कॉपी करते हैं। सेम चीज़ मुझे यहाँ पे करनी पड़ेगी, किसके लिए, सेम चीज़ मुझे प्रोवाइड करनी पड़ेगी अपने एच एस मतलब होवर के लिए। और होवर के लिए भाई यहाँ पे पास कर दूंगा सिंपल होवर्स। ओके, बहुत ही बढ़िया। चलो होवर्स जीरो साथ ही कर देता हूँ मैं, ठीक है। डुप्लीकेट कॉपी करते हैं। By the way duplicate copy किस तरीके से करी जाती है वीएस कोड के अंदर, ये अगर आप लोग सोच रहे हो, आपको पता है, मुझे पता है कि आपको पता है, लेकिन जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं। सिंपल आप लोग shift alt and down arrow की प्रेस करोगे तो आप लोग किसी भी चीज़ को जिसको आपने सेलेक्ट कर रखा है उसको आप लोग डुप्लीकेट कर पाओगे यहाँ से, ठीक है। ओके, बहुत ही बढ़िया। तो उसके बाद मुझे चाहिए अपने होवर्स के बाद में मिनट्स, तो एम एम पास कर देता हूँ मैं, और यहाँ पे मुझे मिनट्स डालनी है। को अगेन मैं डुप्लीकेट कॉपी करता हूँ और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एस एस प्रोवाइड करते हैं। ओके, सही लिखो इसको, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ सिंपली सेकेंड्स। ओके, ठीक है, इसका मैं एम कैपिटल कर देता हूँ। बाय the way मैं CSS से कर सकता था लेकिन मैंने अभी कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्टाइल टैग इंप्लीमेंट करूँगा, मतलब स्टाइल टैग इसके अंदर मैं लगाऊंगा। बेसिक सा CSS का जो कोड होता है, जो basic padding margin box sizing होती है, वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। ये मैंने क्यों डाली है, एक काम करता हूँ मैं सबसे पहले इसको हटाता हूँ, ठीक है। ओके, मैंने इसको हटा दिया, सेव करता हूँ मैं, और अब मैं गो लाइव पे क्लिक करता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपना आउटपुट कुछ इस तरीके से अभी आ रहा है। यहाँ पर ऊपर आपको स्पेस मिल रहा है। इस स्पेस को रिमूव करने के लिए जो चीज़ मैंने अभी कमेंट करी है वो चीज़ मुझे लिखनी पड़ती है। अब मैं एक काम करता हूँ, अब दिखाता हूँ आपको। देखो यहाँ पे कोई भी स्पेस नहीं है, सिंपल सी बात है। सो यार मैं सबसे पहले बॉडी को टारगेट करता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली बॉडी, और इसके अंदर चल के सबसे पहले मैं पास करता हूँ इसकी विड्थ। विड्थ मैं यहाँ पे डालता हूँ हंड्रेड परसेंट, और इसी के साथ साथ इसकी जो हाइट होगी वो मैं पास करता हूँ हंड्रेड व्यू पोर्ट हाइट, ठीक है। इस तरीके से इसमें जो भी कंटेंट है, जो भी एलिमेंट्स है, वो सेंटर में आए, तो ये सभी को पता है। इससे जो कंटेंट होगा बॉडी के अंदर वो सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। अब देखो सबसे पहले करेंगे क्या, ये जो अपना कंटेनर है इसको कॉपी करते हैं, और इस कॉपी करने के बाद में हम लोग इसको कुछ विड्थ प्रोवाइड करते हैं। जैसे मैं इसको 65% विड्थ प्रोवाइड करता हूँ। हाइट ऑटो दो या फिर हाइट ऑटो लिखो ही मत हाइट, ठीक है। इसके बाद में आपको सिंपल इसको पैडिंग सेट करनी है हल्की सी, तो मैं पैडिंग इसमें डालता हूँ एटलीस्ट टेन पिक्सल की, और मैं एक सिंपल सा इसमें बॉर्डर पास करता हूँ ताकि मुझे दिखे वो चीज़। तो मैं वन पिक्सल सॉलिड इस तरीके से, और मैं यहाँ पे ट्रिपल ज़ीरो पास कर देता हूँ। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो इस तरीके से एक अपने पास डब्बा बन के आ चुका है। इस डब्बे के अंदर ये चीज़ें हैं, ये अपने को चाहिए कुछ इस तरीके से एक लाइन के अंदर। तो अपने को क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, ये जो कोड है इसको कॉपी कर लो यहाँ पे पेस्ट कर दो, बट यहाँ पे मुझे सेमी कॉलन से इस चीज़ को एंड करना पड़ेगा। और ये जो जस्टिफाई कंटेंट सेंटर है ना, इसकी जो सेंटर वाली वैल्यू है वो आप लोग चेंज कर दो और आप स्पेस अराउंड कर दो उसको। अब जैसे मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक लाइन के अंदर वो चीज़ें आ चुकी है। सब कुछ आपको सेंटर में चाहिए, मतलब जो अपने टेक्स्ट हैं ये सारे, ये अपने को सेंटर में चाहिए। तो देखिएगा जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ simple text and centre, save करता हूँ तो आ, हुआ नहीं क्या, मुझे सेव करना पड़ेगा टेक्स्ट लाइन सेंटर। ये देखो यहाँ पे सेंटर में आ चुके हैं, बहुत ही बढ़िया। अब गाइज यहाँ पे ये जो डब्बा बनाना है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसके लिए मैं इसको कुछ प्रॉपर्टी सेट करूँ। तो सबसे पहले तो अपना डी डी है, ओके कोमा, उसके बाद में क्या है, उसके बाद में अपना जो एच एच है मतलब होवर्स वाला, कोमा, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। उसके बाद में जो अपना एम एम है, ठीक है, उसके बाद में जो अपना डॉट एस एस है, ओके, इसके अंदर चलते हैं, ये पेस्ट करते हैं। तो अब आप लोग यहाँ पे देखो ये चीज़ यहाँ पे आ चुकी है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है पता है, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे सारे टेक्स्ट ऊपर जा चुके हैं, हालांकि इसकी ये प्रॉपर आ चुकी है विड्थ और हाइट, लेकिन अपने को दिखाई नहीं दे रही है। मैं एक काम करता हूँ दिखाने के लिए, सिंपल सी बात है, मैं सेम चीज़ बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड और रेड कर देता हूँ एक बार, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो ये डब्बे इस तरीके से बन चुके हैं चार इसके अंदर, ठीक है। अब अपने को करना यह है कि ये जो प्रॉपर एलिमेंट है ये इस बॉक्स के अंदर सेंटर में आए, जैसे यहाँ पे डेज है ये सेंटर में आ जाए, सारी चीज़ें सेंटर में आ जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल है। ये जो प्रॉपर्टी है इसको आपको कॉपी करना है और यहाँ पे आप लोग पेस्ट करो, देखो क्या होता है। ये देखो यहाँ पे इस तरीके से आ चुकी है। तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे जो स्पेस अराउंड है इसको मैं यहाँ पे सेंटर कर दूंगा। अब जैसे मैं सेंटर करूंगा तो स्पेस आ रहा है वो स्पेस नहीं आएगा। लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है, प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर जो नंबर है वो ऊपर है और जो टेक्स्ट लिखा गया है वो नीचे है। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक लाइन में आ रहे हैं सारी चीज़ें। तो इसको किस तरीके से टैकल करना है, बहुत ही सिंपल है, आपके लिए CSS सब कुछ कर देगा। आपको सिंपल यहाँ पे लिखना क्या है, आपको यहाँ पे लिखना flex direction and column, simple ये वाली प्रॉपर्टी आपको ऐड करनी है, सेव करना है और आप यहाँ पे आओ, ये देखो आप लोग कैसा लगा, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, मेरे पास ऑलरेडी एक बॉक्स शेडिंग की प्रॉपर्टी है, वो जल्दी से मैं यहाँ पे पेस्ट कर, ऑलराइट सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने कुछ ये इस तरीके से प्रॉपर्टी सेट करी है चार पांच। सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो मैंने बैकग्राउंड का कलर ऐड करा है, ये वाला अपना बैकग्राउंड का कलर होगा। और इसी के साथ साथ मैंने एक बॉक्स शेडिंग ऐड करा सिंपल सा, मैंने बैकड्रॉप फिल्टर ऐड करा है। ये बैकड्रॉप फिल्टर ब्लर ये क्या चीज़ है, वैसे तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है ये क्या चीज़ है। देखो जो अपना बॉक्स है उस बॉक्स के जो पीछे का ब्लर है हुआ वो बेसिकली मैंने फोर पिक्सल रखा है, ठीक है। बॉर्डर रेडियस मैंने टेन पिक्सल सेट करी है और इसी के साथ साथ मैंने बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड और ये वाला कलर यहाँ पे सेट करा है। सेव करता हूँ मैं और यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ। तो आप लोग ये तो अपना पहला है, ये देखो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये इस तरीके से यहाँ पे बन के अपने पास आ चुका है।
ओके, जो ऊपर का अपना बॉर्डर आ रहा है, ये जो अपना बॉर्डर है ब्लैक वाला, इसको अपने को हटाना है एक बार। तो एक बार क्या मैं इसको कम्प्लीटली रिमूव करना चाहता हूँ, तो ये जो है इसको हटा दो यहाँ से सिंपल। उसके बाद में देखो ये आपको करना क्या पड़ेगा, ये हमने हटा दिया। उसके बाद में आपको सिंपल करना ये पड़ेगा कि ये जो टेक्स्ट है ये थोड़े बड़े होने चाहिए, क्योंकि देखो मैं आपको इस demo के अंदर दिखाऊं तो ये थोड़े बड़े हैं और ये जो अपना डेज होवर्स ये सारे क्या हैं ये छोटे हैं, तो इनकी साइज़ अपने को बड़ी करनी पड़ेगी। और वो आप किस तरीके से कर सकते हो, बहुत ही सिंपल तरीके से आप लोग कर सकते हो। ये देखो डी डी है, ये सारी चीज़ें इसमें हैं। तो मैं एक काम करूँगा, आप डायरेक्टली टारगेट कर सकते हो कि जो अपना कंटेनर है, ठीक है, कंटेनर के अंदर डिव है, सिंपल सी बात है, कंटेनर के अंदर डिव है और इसके अंदर जो एस थ्री है उसकी जो फॉन्ट की साइज़ होगी, मैं लिख देता हूँ सिंपल फॉन्ट की साइज़ होगी और रैम कर देता हूँ, तो फोर रैम में काफ़ी बढ़िया सही है। इसी के साथ साथ मुझे करना पड़ेगा एक काम और, और वो काम मैं सिंपल ऊपरी इस के अंदर कर लेता हूँ, जो अपना ये सारी चीज़ें इसी के अंदर। तो इसकी जो फ़ॉन्ट की फैमिली है वो मैं चेंज करना चाहूँगा, तो मैं लिखूँगा सिंपल फ़ॉन्ट फैमिली और मैं एरियल वाली कर देता हूँ इस तरीके से। उसी के बाद मुझे इसकी ओपेसिटी सेट करनी पड़ेगी, तो ओपेसिटी मैं एक काम करता हूँ ना यार, डायरेक्टली यहाँ पे कर देता हूँ इस एस थ्री के अंदर, ताकि मैं इसी को एक तरीके से टारगेट कर पाऊँ। तो ओपेसिटी पॉइंट सेवन मैं यहाँ पे कर देता हूँ। अगर मैं यहाँ, तो आप लोग यहाँ पे देखो और ये सारी चीज़ें आ चुकी हैं, इसमें एक ओपेसिटी ऐड हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया। अब अपने को करना क्या है, अपने को करना ये है, इसी को डुप्लीकेट कॉपी करेंगे। डुप्लीकेट कॉपी करने के बाद में जो एस थ्री है सही से स्पेलिंग पास करनी पड़ेगी स्मॉल टेक की, और यहाँ पे जो फंड साइज़ है इसको मैं हटा सकता हूँ क्योंकि फंड साइज़ प्रॉपर सही है अपनी जगह, और इसकी मैं पॉइंट सिक्स कर देता हूँ ये वाली, ठीक है। अब बढ़िया लग रहा है, सही लग रहा है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। इस तरीके से मैंने यहाँ पे सिंपल सा एक स्टेटिक चीज़ तो क्रिएट कर ली है। इसके अंदर ये प्रॉपरली countdown हो रही है, वैसे ये भी काम करनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो किस तरीके से करोगे, मैं एक काम और करता हूँ ना, इसकी ओपेसिटी पॉइंट सिक्स कर देता हूँ, चलो पॉइंट सिक्स ही कर देता हूँ, ठीक है। तो अब सही है, बढ़िया लग रहा है। अब इसको हम लोग लिखेंगे JavaScript के अंदर, और यहाँ पे आपको पता है किस तरीके से इसमें हम लोग स्क्रिप्ट को इंपोर्ट करते हैं, इंक्लूड करते हैं। आप लोग चाहो तो एक नई फाइल क्रिएट कर सकते हो, फिलहाल मैं इसी के अंदर कर रहा हूँ। इसके अंदर आके सिंपल सा मैं एक बार console dot log print out करता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ, बात ऐसी है, यहाँ पे दिखाओ जय श्री और राम, इस तरीके से सिंपल, ठीक है। एक काम करते हैं, इस पे आके सिंपल राइट क्लिक करते हैं और इंस्पेक्ट पे चलते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से अपने पास एक बॉक्स ओपन हो चुका है। इसके अंदर एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पे अब बिल्कुल भी स्पेस नहीं है। तो स्पेस के लिए आप लोग को पता है किस तरीके से करना होता है सब कुछ। आप लोग यहाँ पे इस कंटेनर के अंदर आके ये डिस्प्ले फ्लेक्स पास कर रहे हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप एक गैप प्रॉपर्टी होती है जिसको आप लोग पास कर सकते हो। आप बोल सकते हो कि ऐसा है, मैं इसमें ट्वेंटी पिक्सल का गैप रख देता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे चलूँ तो इसमें ट्वेंटी पिक्सल का यहाँ पे प्रॉपर गैप आ चुका है और ये रिस्पॉन्सिवनेस इसकी थोड़ी ख़राब है, वो हम लोग मीडिया क्वेरी से एडजस्ट कर लेंगे। मैं काम करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ कंसोल पे और यहाँ पे अपने पास जय श्री राम लिख के आ चुका है। बहुत ही बढ़िया, इससे बढ़िया चीज़ और क्या हो सकती है। तो अब मैं यहाँ पे आके सिंपल सी एक एंड डेट सेट करता हूँ। एंड डेट का मतलब क्या? एंड डेट का मतलब वो डेट जहाँ तक मुझे मेरी जो clock मैं बना रहा हूँ उसको countdown करवाना है, वो डेट मुझे यहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जैसे अभी तो क्या चल रहा है, अभी तो अगस्त चल रहा है, तो आगे आने वाला महीना, आगे आने वाला मंथ सितंबर, सितंबर एक सितंबर तक मुझे क्या करवाना है, countdown करवाना है, ठीक है। जैसे आज से लेके मुझे एक सितंबर तक countdown करवाना है, तो वो किस तरीके से करवाया जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली लेट और एंड इस तरीके से डी कैपिटल रखता हूँ, D A T E date equals to, यहाँ पे मैं सिंपल यूज़ कर सकता हूँ टेम्पलेट लिटल्स का, जिसके अंदर मैं पास करता हूँ सिंपल सेप और वन कोमा सेप वन का मतलब यहाँ पे सितंबर वन तक, ठीक है। और यहाँ पे जो अपनी डेट है टू जीरो टू थ्री इस तरीके से पास कर देता हूँ। उसके बाद मुझे इसका टाइमिंग सेट करना रहता है, तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे टाइमिंग सेट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। सिंपल सा मैंने यहाँ पे टाइमिंग सेट कर दिया कि जीरो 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 इस तरीके से जो अपना टाइम होगा तो ये होगा, ठीक है। उसके बाद में करना क्या है, सिंपल सी बात ये है कि अगर आप लोग इतना कर लेते हो तो मैं एक काम करूँगा, मैं लिखूँगा काउंट डेट करके एक वेरिएबल बनाया जाए। तो मैं लिखूँगा simple let count date equals to, इसके अंदर आप लोग को पता है न्यू डेट। अगर आपने JavaScript के अंदर जो डेट वाले कंसेप्ट हैं वो सारे क्लियर करे हैं, कवर करे हैं, डीप में आपको गए हो तो आपको पता है कि किस तरीके से चीज़ें यूज होती हैं। ओके, बहुत ही बढ़िया। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, जो भी अपनी एंड डेट है वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा और इसमें मैं गेट टाइम को निकाल दूंगा। तो मैं बोल दूंगा गेट टाइम कहाँ पे हो, ये वाला गेट टाइम, और इसको मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ। एक काम करते हैं, कंसोल डॉट लॉग करके आपको दिखाते हैं कि एग्जैक्टली ये क्या रिटर्न कर रहा है। तो मैं यहाँ पे काउंट डेट पास करता हूँ इसके अंदर और यहाँ पे चलता हूँ मैं, तो यहाँ पे देखो एक नंबर इसने रिटर्न करा, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, ये इस तरीके से हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, एक काम और करता हूँ मैं, सिंपल सी बात है, मैं ऐसा करता हूँ, एक सिंपल सा फंक्शन क्रिएट करता हूँ। मैं बोलता हूँ सिंपल कॉन्स्ट और मैं लिखता हूँ काउंट और डाउन और फंक्शन कुछ इस तरीके से इक्वल्स टू, और इस तरीके से मैं सिंपल सा एक फंक्शन पास कर रहा हूँ। और इस फंक्शन के अंदर मैं क्या करता हूँ, सिंपल सी करंट डेट निकालता हूँ। मैं बोलता हूँ करंट और डेट, जो अब की डेट है, आज की डेट है, वो मुझे बताओ। तो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, न्यू डेट कुछ इस तरीके से मैं कर सकता हूँ, सिंपल सी बात है। और अब अगर मैं आपको दिखाऊं कंसोल डॉट लॉग करके इस करंट डेट को, ठीक है, एक काम करते हैं, सेव करते हैं, तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कुछ? क्योंकि ये जो आपने फंक्शन क्रिएट करा, इस फंक्शन को आपको कॉल भी तो करना पड़ेगा। आपने इस फंक्शन को अभी तक डिफाइन करा है, आपने बताया नहीं कि कोई फंक्शन भी ऐसा है। तो मैं क्या करूँगा, इस वाले फंक्शन का सिंपल नाम पास कर दूंगा countdown फंक्शन, कुछ इस तरीके से, ठीक है। सिंपल सेव करूँगा। अब यहाँ पे चलूँ तो यहाँ पे देखो ट्यूसडे अगस्त 22 और ये सारा डेटा मुझे यहाँ पे मिल रहा है अपने कंसोल के अंदर। बहुत ही बढ़िया। अब क्या करेंगे, सिंपल सा काम अपने को करना ये है, मैं एक काम और करता हूँ, यहाँ पे गेट एंड टाइम लगाता हूँ। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से गेट टाइम लगाता हूँ और इस अब चलता हूँ मैं, तो अब क्या मिलता है, अब देखो अपने को ये नंबर मिल रहा है, टाइम है अभी का। तो मैं क्या करूँगा, एक काम करूँगा ना सिंपल, मैं डिस्टेंस निकाल सकता हूँ। मैं डिस्टेंस कैसे निकाल सकता हूँ, मैं ऐसे निकाल सकता हूँ, सिंपल सा एक वेरिएबल क्रिएट कर सकता हूँ और मैं माइनस का यूज करके आराम से डिस्टेंस निकाल सकता हूँ। मैं लिख सकता हूँ लेट डिस्टेंस, इस तरीके से डिस्टेंस इक्वल्स टू ये जो काउंट डेट है इसमें से माइनस किया जाए करंट डेट, सिंपल। तो जो करंट डेट है वो माइनस कर दो काउंट डेट से। तो एक काम करेंगे, अब इसको सिंपल कंसोल डॉट लॉग करवाते हैं डिस्टेंस को, आपको एक नंबर मिलेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, सेव करता हूँ और यहाँ पे चलते हैं। तो ये देखो एक सिंपल सा आपको कंसोल में नंबर मिल रहा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, है ना, एक नंबर मिल रहा है। तो ये नंबर बड़े काम की चीज़ है, ये अपने को डिस्टेंस बता रहा है कि भाई जो अपना काउंट डेट है और जो अपना आज का डेट है उसके बीच में कितना डिस्टेंस है, ये चीज़ अपने को बता रहा है। अब सिंपल सा काम ये करना है, अब मुझे मान लो कि डेज निकालने हैं, वो सारा डेटा इस नंबर के अंदर ही है। अब आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको निकालना है। देखो बहुत ही सिंपल है, अगर आपको सिंपल डेज निकालने हैं तो मैं एक काम करता हूँ, मैं एक सिंपल सा वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट करता हूँ लेट डेज करके, ठीक है। एक लेट डेज करके मैंने वेरिएबल क्रिएट करा और मैं लिखता हूँ डेज कुछ इस तरीके से इक्वल्स टू, ठीक है। सिंपल ध्यान से देखिएगा, एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, आपको यहाँ पे ब्रैकेट में सिंपल लिखना, जो भी आपने डिस्टेंस निकाला उस डिस्टेंस से आप लोग क्या करो, उस डिस्टेंस से आप लोग डिवाइड करो क्या, 1000, ठीक है। मल्टीप्लाई करना है इसको 60 से, आपको अगेन मल्टीप्लाई करना है इसको 60 से, आपको अगेन मल्टीप्लाई करना है इसको 24 से, इस तरीके से। देखो सिंपल सा फॉर्मूला है कि जो भी डिस्टेंस है उसमें से हम लोग डिवाइड करेंगे जो भी इसका रिजल्ट आता है उसको। अब ये प्रॉपर डेज के अंदर जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ, ये अपने को डेज बताएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ सिंपल डेज और सेव करता हूँ मैं इसको। तो इसमें अपने को एक नंबर मिलेगा, ये देखो ये इतना डिफरेंस है, इसमें कितना आ रहा था, इसमें देखो जीरो नौ आ रहा ना, तो ये जीरो को छोड़ दो, अभी बताऊंगा ये जीरो किस तरीके से आप लोग लेके आ सकते हो। लेकिन जो एक नंबर नौ है वो अपने को यहाँ पे इस कंसोल में मिल चुका है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि इसमें तो अपने को क्या मिल रहा है, सिंपल नौ सही दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें ये जो पॉइंट के बाद वाली वैल्यू भी अपने को दिखाई दे रही होती है। तो आपने अगर मेरी JavaScript वाली सीरीज़ को अच्छे से फॉलो करा है तो उसके अंदर मैंने बताया कि आप किस तरीके से जो पॉइंट के बाद वाली वैल्यू होती हैं जो आपको मिल रही होती हैं ऐसे केस के अंदर, उसको रिमूव कर सकते हो। आपको सिंपल इसके लिए यूज़ करना पड़ेगा मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन का। वो किस तरीके से करना मैं आपको बताऊँ। ये जो भी है इसको आप कंट्रोल एक्स करो, सिंपल सा काम है। आप लोग यहाँ पे लिख दो मैथ, ठीक है, डॉट फ्लोर कुछ इस तरीके से सिंपल, और ये चीज़ आप लोग यहाँ पे पास कर दो, इतना सा काम है। अब आप लोग यहाँ पे देखिएगा, देखो यहाँ पे आपको नो मिल रहा है, कैसा लगा? बहुत ही सिंपल सा काम हमने अभी तक कर लिया, ठीक है। अब करना क्या है, इसको अपने को इस नो को कहाँ पे दिखाना है, इस डेज के अंदर दिखाना है। तो बहुत सिंपल तरीके से दिखा सकते हो, कोई बड़ी चीज़ है ही नहीं। बताता हूँ पहले आपको किस तरीके से दिखाना है। देखो ये अपना एच एच है, एच एच के अंदर एक एच थ्री है, सिंपल यहाँ पे दिखाना है। यहाँ पे जो अपने को सॉरी ये नहीं, ये तो बेसिकली अपना डेज की बात कर रहा हूँ ना, तो ये होवर है। तो ये जो डी डी है इसके अंदर एच थ्री है। तो मैं क्या करूँगा, मैं एक सिंपल सा काम ये करूँगा, मैं लिखूँगा सिंपल लेट, ठीक है, और मैं लिखूँगा डी डी इक्वल्स टू, और मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा डी डी मतलब डेज हमने निकाला, तो डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर इस तरीके से, और इसके अंदर आके जो भी अपना डी डी है इसके अंदर एच थ्री करके एक टैग है, उस एच थ्री के अंदर सिंपल पास करना है जो भी अपना डेज आया वो, ठीक है, इतना सा काम करना है। तो जो भी अपना डी डी है बहुत ही सिंपल है, आपको पता ही है, इनर HTML यूज़ कर लो और इसके अंदर आप लोग इक्वल्स टू लगा के डेज पास कर दो, इतना सा तो काम है। और अब सेव कर दो। अब जैसे मैं यहाँ पे चलता हूँ तो इसके अंदर क्या आना चाहिए देखते हैं, तो यहाँ पे ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो नो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। ऑलराइट, सो अब अपने को होवर्स निकालने हैं। तो होवर्स किस तरीके से निकाल सकते हो, बहुत सिंपल तरीके से निकाल सकते हो। एक काम करूंगा, इसके आगे जाऊंगा, कोमा लगाऊंगा और मैं होवर्स करके एक सिंपल सा वेरिएबल क्रिएट कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। होवर्स आई थिंक ठीक ही है, सही है, देखेंगे। तो एक काम करता हूँ, इसको मैं शॉर्ट कर देता हूँ होवर्स इस तरीके से। और किस तरीके से आपको निकालना है होवर्स, ध्यान से देखो, आपको लिखना होवर्स इक्वल्स टू, बहुत सिंपल, अगेन वो क्या रिटर्न करेगा, अगेन वो जब भी होवर्स आएंगे तो वो पॉइंट वाली वैल्यू रिटर्न करेगा। तो मैं पहले क्या करता हूँ, मैथ डॉट फ्लोर का यूज़ कर देता हूँ। तो मैं लिख देता हूँ सिंपली मैथ डॉट फ्लोर कुछ इस तरीके से, और इसमें क्या पास करना है, कैसे पास करना है, बहुत सिंपल है, ध्यान से देखो। ये जो भी हमने डिस्टेंस निकाला, इस डिस्टेंस को हम लोग इस तरीके से मॉड्यूल ऑपरेटर का यूज करेंगे, रिमाइंडर हम लोग यूज करेंगे, और इसके अंदर मैं लिखूंगा एक सिंपल सा वही फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला, यही, इसी को मैं कंप्लीट कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसकी जगह पेस्ट कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। इतना अपना काम हो चुका है। और एक सिंपल सा काम ये हुआ कि ये जो कंप्लीट आया इसको मैं रैप कर देता हूँ एक सिंपल सिंगल ब्रैकेट्स के अंदर, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब ऐसा करेंगे, इसको मैं डिवाइड करूंगा, इसको मैं डिवाइड करूंगा किससे, इसको मैं डिवाइड करूंगा सिंपल इस 24 को हटा के इससे, बस ध्यान से देखो मैंने करा क्या, मैंने डिस्टेंस में रिमाइंडर निकाला और ये जो भी इसकी वैल्यू आ रही है वो यहाँ पे इस डिस्टेंस के रिमाइंडर के अकॉर्डिंग हो रही है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जो भी इसका रिजल्ट आता है उसको मैंने डिवाइड कर दिया इसका जो रिजल्ट आता है उससे, तो ये हॉर्स निकल चुका है ना। तो अब अपने को यहाँ से हॉर्स की वैल्यू मिल चुकी है। तो एक काम करेंगे, सिंपल हॉर्स को भी गेट करेंगे। तो हॉर्स को गेट करने के लिए सिंपल यहाँ पे इसको डुप्लीकेट कॉपी करता हूँ मैं, और एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे इसको कोमा लगा के मैं क्या करता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ इसको कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मुझे क्या करना है, ये जो भी डी डी है इसको मैं लिख देता हूँ एच एच, क्योंकि हॉवर्स, ओके। और यहाँ पे जो डी डी है इसको मैं एच एच कर देता हूँ। ये तो मैंने ऑलरेडी बनाए रखा है ऊपर, आपको पता ही है। तो ये देखो एच एच इस तरीके से, और इसके अंदर एच थ्री भी है एक। तो ये जो भी एच थ्री है इसके अंदर अपने को पास करना है ना वो चीज़, तो हम लोग सिंपल लिख सकते हैं कि भाई साहब बात ऐसी है, यहाँ पे आपको लिखना है एच एच और यहाँ पर आके लिख दो होवर्स, ओके। सेव करते हैं और यहाँ चलते हैं तो यहाँ पे देखो सिक्स आ रहा है अभी, तो यहाँ पे कितना, यहाँ पे देखो सिक्स ही है, देखो ये प्रॉपर आ चुका है। अब गाइज ये सिंपल सा फॉर्मूला है, ये सिंपल हॉर्स का निकालने का फॉर्मूला, ये डेज का निकालने का फॉर्मूला है। अब मैं क्या करूँगा, मैं मिनट्स के लिए यूज करूँगा। तो मैं काम करूँगा मिनट्स के लिए एक सिंपल सा अगेन वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। मैं लिखता हूँ सिंपल यहाँ पे मिनट्स, और मुझे यहाँ पे एम को सॉर्ट करना है, सिंपल सी बात यही है। मुझे यहाँ पे सेमी कोलन से इसको क्लोज कर देना है, ओके। तो मैं क्या करूँगा मिनट्स के लिए, बहुत सिंपल, बहुत ही सिंपल, आपको यहाँ पे मिनट्स इक्वल्स टू सेम चीज़ आपको यही करनी है। तो इसको कॉपी करता हूँ मैं, पेस्ट करता हूँ। अब इसका फॉर्मूला तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको क्या करना, आपको करना ये है कि ये जो 24 है ना इसको हटा दो, ठीक है। मतलब आपको क्या करना है, आपको इसको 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 डिवाइड करना है और जो भी है वो डिस्टेंस के साथ आपको रिमाइंडर करना है। उसके बाद में आपको एक सिंपल 60 यहाँ से हटा देना है और जो भी इसका रिजल्ट आता है उसको डिवाइड कर देना है इसके रिजल्ट से, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसको सेव करते हैं और बेसिकली मैं आपको कंसोल करके भी दिखा देता हूँ एक बार। और इसके अंदर मैं डालता हूँ अपनी मिनट्स को, सेव करते हैं, यहाँ पे हैं तो इसके अंदर देखो 18 यहाँ पे आ चुके हैं। क्या इसमें 18 है? बिल्कुल सही, बहुत ही बढ़िया। तो 18 यहाँ पे आ चुकी है। अब आपको मिनट्स को भी यहाँ पे लिखना पड़ेगा अपने डोम के अंदर, तो आप किस तरीके से करोगे, आपको यही चीज़ अगेन कॉपी कर लेनी है। यहाँ से कॉपी करने के बाद में यहाँ पे आप सिंपल कोमा लगा दो, इसको हटा दो और पेस्ट कर दो, यहाँ से सेमी कोलन से बंद कर दो इस चीज़ को, लिख दो एम एम, और यहाँ पे भी आपको क्या पास करना है, एम और एम, बहुत ही बढ़िया। अब जो अपना एम एम मतलब मिनट्स है, तो वो मिनट्स आप लोग कहाँ पे डाल दोगे, यहाँ पे डाल दोगे। एम एम के अंदर आप लोग क्या पास कर दोगे, अपनी मिनट्स को पास कर दोगे। मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पे चलते हैं, इस अब देखो 16 यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे देखो 16, बहुत ही बढ़िया, सही है। अब क्या करेंगे, अब अपने को सिंपल सा सेकंड वाला चाहिए, तो मैं एक काम करूँगा सेकंड्स वाले के लिए सेकंड्स वाले के लिए तो बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है और आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो सिंपल सेकंड, और सेकंड के बाद में आपको क्या करना है, उसको आप लोग गेट भी कर लो ना, सिंपल एक ही काम हो जाए। तो इसको इस तरीके से करके मैं कंट्रोल डी करता हूँ, यहाँ पे एस एस है वो, I think S S C है वो, ठीक है, हाँ जी वो बिल्कुल एस एस सी है। और मैं क्या करूँगा, मैं ऐसा करूँगा कि जो अपना सेकंड है वो कैसे निकालोगे, इसको आप लोग डुप्लीकेट कॉपी करो। सेकंड मैंने ऑलरेडी वेरिएबल ले लिया है, तो इसको इसमें सिंपल है यार, इसमें तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपको कैसे निकालना है, बस इसमें आपने इस तरीके से एक रिमूव करा तो इसमें भी एक रिमूव कर दो, मतलब वो थोड़ा फास्ट हो जाएगा फिर, ठीक है। और इसमें आपको क्या करना है, ओनली तो मैं सिंपल वन थाउजेंड को डिवाइड कर दूंगा इसका जो भी रिजल्ट आता है उससे। और अब मुझे सेकंड्स मिलनी चाहिए, तो मैं एक काम करता हूँ, मिनट्स को हटा के यहाँ पे प्रिंट आउट करते हैं सेकंड को और देखते हैं कि कंसोल में क्या हाल चाल है। तो कंसोल में अभी दो है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हाँ जी बिल्कुल दो ही था, क्योंकि यहाँ पे नई सीरीज यहाँ पे सेकंड्स डिक्रीमेंट होनी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो मैं क्या करूँगा, मैं जो अपना एस एस है तो मैं लिखूँगा सिंपल एस एस के अंदर जाके inner H T M L equals to और जो भी अपनी सेकंड है वो डाल दो, इतना सा काम कर दो, ठीक है। अब देखना गाइस बहुत ही सिंपल है। अब ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं, तो यहाँ पे देखो सब कुछ यहाँ पे आ चुका है, लेकिन यहाँ पे इस तरीके से ये चीज़ नहीं चल रही। अब आप लोग थोड़ा सोचो ये चीज़ क्यों नहीं चल रही। जी हाँ मुझे पता है, ये चीज़ आपको पता है, आप लिख सकते थे इसको सेट इंटरवल के अंदर, जो अभी हम लोग लिखने वाले हैं। तो ये जो कंप्लीट फंक्शन है इसको हम लोग किसके अंदर डाल देंगे, सेट इंटरवल के अंदर। तो मैं लिख दूंगा सेट इंटरवल और मैं वन थाउजेंड यहाँ पे पास कर दूंगा, मतलब हर एक सेकेंड बाद में मेरा ये जो countdown वाला फंक्शन है ये कॉल हो जाए, ठीक है। ओके जी, बहुत ही बढ़िया। अब देखते हैं यहाँ पे चल के इसको रिफ्रेश करते हैं, फिफ्टी सेवन, ऑल राइट। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये चीज़ प्रॉपरली बन चुकी है। अब इसमें क्या रह गया है, इसमें ये रह गया है कि यहाँ पे देखो इसमें जीरो नौ जीरो सिक्स ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है, तो ये चीज़ थोड़ी सही लगती है और ये चीज़ मुझे ऐड करनी है। और वो किस तरीके से मैं ऐड कर सकता हूँ, बहुत ही सिंपल। देखो क्या करना होता है, आपको करना ये होता है, सिंपल से एक कंडीशन प्रोवाइड करूँगा। मैं बोलूँगा कि अगर डेज अगर डेज अगर डेज छोटा है टेन से, ठीक है, तो क्या करो आप, अगर डेज छोटा है डेज से तो डेज की जो वैल्यू है उसके बराबर क्या करो, उसके बराबर आप लोग यहाँ पे यूज कर सकते हो सिंपल टेम्पलेट लिटल्स, और इसके अंदर आप लोग पास कर सकते हो कि इसमें सबसे पहले जीरो ऐड करना है, उसके बाद में आप लोग ऐड कर सकते हो अपना जो भी डेज है वो। ओके, एक काम करते हैं, सेव करते हैं, देखिए क्या हाल चाल है। तो यहाँ पे देखो जीरो नौ आ चुका है, सही है। सेम चीज़ आपको किसके लिए करनी है, सेम चीज़ आपको अपने होवर्स के लिए करनी है। ये तीन चार बार मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, तो कंट्रोल डी डी इस तरीके से करते हैं, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ होवर्स के लिए, ठीक है। उसके बाद ये मुझे करनी है सिंपल मिनट्स के लिए, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली मिनट्स। ओके, मुझे गड़बड़ी कर दी मैंने, तो मिनट्स के लिए मैं करता हूँ। उसके बाद ये मुझे यहाँ पे सेकंड्स के लिए करनी है, तो कंट्रोल डी मैं यहाँ पे सेकंड्स के लिए कर लूँगा, ठीक है। और डेज, होवर्स, मिनट्स और सेकंड, इस तरीके से मैंने कर लिया ये काम। अब सिंपल सेव करता हूँ मैं और यहाँ पे चलता हूँ, तो हाँ जी बिल्कुल बढ़िया, यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव। ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो इन डिक्रीमेंट हो रहा है वो यहाँ पे प्रॉपर हो रहा है, एकदम सही तरीके से हो रहा है और सब कुछ सही चल रहा है। अब जैसे मैं टू वन इलेवन, बहुत ही बढ़िया, सही। अब एक सिंपल सा काम और रह गया है कि जब भी ये नौ दिन पूरे हो जाते हैं, है ना, तो उसके बाद में क्या दिखाना है, उसके बाद में आप लोग वेलकम दिखा सकते हो। वो किस तरीके से दिखा सकते हो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो सबसे पहले एक काम करते हैं, ये जो कंटेनर है अपना, इस कंटेनर को हम लोग खाली कर देंगे, मतलब ये सब कुछ हो चुके हैं पूरे नौ दिन। तो उसके बाद में क्या करो, कंटेनर को खाली कर दो, उसके अंदर वेलकम दिखा दो। सिंपल सा काम करना है। तो मैं काम करूँगा, जब भी डिस्टेंस की वैल्यू छोटी होती है जीरो से, तो मैं काम करूँगा, क्योंकि डिस्टेंस ही तो है सब कुछ। तो हम एक काम करेंगे, सिंपल सा यहाँ पे चलेंगे और एक सिंपल सी इफ स्टेटमेंट प्रिंट करेंगे, लिखेंगे डिस्टेंस, ठीक है, अगर छोटा है जीरो से तो आप क्या करो, लिखो डॉक्यूमेंट, ठीक है, डॉट क्वेरी सिलेक्टर, और आप लोग यहाँ पे जा सकते हो, इसमें आप लोग दिखा सकते हो कि जो भी आपका डॉट कंटेनर है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपल कंटेनर, और इस कंटेनर के अंदर हम लोग इनर HTML कर देंगे, लिख देंगे सिंपल वेलकम. तो मैं लिख देता हूँ सिंपल वेलकम इस तरीके से और सेव करता हूँ। हालांकि अभी ये वेलकम आपको नहीं देखने को मिलेगा इसके अंदर, क्योंकि सब सही चल रहा है, लेकिन ये कब आपको देखने को मिलेगा, जब ये नौ दिन पूरे हो जाएंगे। लेकिन नौ दिन तक वेट थोड़ी करूँगा मैं, तो आपको दिखाने के लिए क्या करूँगा, एक बार सिंपल सा काम ये है कि मैं इसको आ, आज कितनी तारीख है, बेसिकली आठ अगस्त है, तो मैं काम करूँगा, लिखूँगा सिंपल ए यू जी और एट इस तरीके से। अब मैं यहाँ पे सिंपल जाऊँगा तो यहाँ पे वेलकम, ऑल राइट, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो वेलकम यहाँ पे आ चुका है। तो जब भी ये पूरा डेट एंड तक हो जाता है, countdown प्रॉपर हो जाता है एंड डेट तक, तो क्या होना चाहिए, वेलकम दिखा दो। इस तरीके से आपको करना है। तो फिलहाल मैं सेप और वन कर देता हूँ, ठीक है, और सेव कर देते हैं। ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपनी जो countdown एप्लीकेशन है वो प्रॉपर यहाँ पे बन चुकी है। आप लोग मुझे बताओ कि इसमें आपको क्या डाउट है, आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि जो भी आपकी क्वेरी है, कौन सी चीज़ इसके अंदर आपको समझ में नहीं आई, वो आप लोग कमेंट के अंदर डाल सकते हो। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.